आप देख रहे हैं Prime Tv, मैं हूं आपके साथ मयूरी श्रीवास्तव। भारत प्रगति की सीढ़ियां चढ़ रहा है, इस बात का सबसे बड़ा उदाहरण है कि इस बार की G twenty सम्मेलन की अध्यक्षता भारत कर रहा है और इसका आयोजन भारत की राजधानी दिल्ली में हो रहा है। इस बार दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का अठारहवां आयोजन हो रहा है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में नौ से दस सितंबर को होगा। जी ट्वेंटी की बात तो सब जगह है, लेकिन ये जी ट्वेंटी क्या है, क्यों होता है और इसके गठन के पीछे क्या उद्देश्य था, ये आपको विस्तार से बताते हैं। देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
G twenty की तैयारी जोरों शोरों से दिल्ली में जारी है, जिसका आयोजन नौ और दस सितंबर में दिल्ली में होना है, जिसकी अगुवाई पीएम मोदी करेंगे। अब जी ट्वेंटी क्या है, चलिए पहले वो जानते हैं। जी ट्वेंटी की कल्पना एक ऐसे ब्लॉक के रूप में की गई थी जो अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग के मुद्दे पर चर्चा करते हैं और ये सभी प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक मुद्दों पर वैश्विक संरचना और अधिशासन निर्धारित करने और उसे मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जो दो हज़ार आठ में शुरू हुआ था और अब तक कार्यशील है। भारत एक दिसंबर दो हज़ार बाईस से तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा। जी ट्वेंटी में सम्मिलित देशों की बात करें तो इस समय जी ट्वेंटी के सदस्य भारत, अमेरिका, चीन, रूस, Brazil, Canada, Argentina, Australia, France, Germany, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Korea गणराज्य, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यू के और यूरोपीय संघ शामिल है। ग्रुप ऑफ ट्वेंटी का निर्माण तब हुआ जब साल उन्नीस सौ सत्तानवे में एशिया के कुछ देश वित्तीय संकट से जूझ रहे थे, जिसे एशियाई वित्तीय संकट का नाम दिया गया था। एशिया के संकटग्रस्त देशों को संभालने के लिए जर्मनी में जी एट देशों की बैठक का आयोजन हुआ। जी एट की स्थापना उस वक्त के सबसे धनी देशों ने की थी, जिनमें France, Germany, Italy, Japan, Britain, U S A, Canada और रूस शामिल थे। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में एशिया को इकोनॉमिक क्राइसिस से बचाने के लिए जी ट्वेंटी जमीन पर आया। एशिया संकट में मुख्य रूप से इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया और थाईलैंड प्रभावित थे। आंशिक रूप से प्रभावित देशों में शामिल हांगकांग, मलेशिया, चीन और सिंगापुर थे, जिसके मद्देनजर रखते हुए जी ट्वेंटी का निर्माण हुआ था।
G twenty को ग्रुप ऑफ ट्वेंटी भी कहा जाता है। यह आर्थिक सहयोग का एक प्रमुख मंच है। जी ट्वेंटी का मंच अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक मुद्दों को निर्धारित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा आर्थिक स्थिरता, वैश्विक व्यापार, ग्लोबल चैलेंज से लेकर कई मुद्दों पर भी राय तय करने में जी ट्वेंटी की अहम भूमिका होती है। देखा जाए तो जी ट्वेंटी का कोई स्थायी हेड ऑफिस नहीं है। सभी उन्नीस देशों और यूरोपीय यूनियन के बीच एक खास तरह का रोटेशन सिस्टम चलता है। उसी के जरिए नए अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। जी ट्वेंटी समूह का गठन हुए करीब चौबीस साल बीत चुके हैं। जी ट्वेंटी दो तरह के वर्क ट्रैक पर काम करता है। पहला वित्त ट्रैक है और दूसरा शेरपा ट्रैक। वित्त ट्रैक को लीड वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के गवर्नर करते हैं। वहीं शेरपा ट्रैक को जी ट्वेंटी देशों के डिप्लोमेट करते हैं, जो अपने देश के प्रतिनिधि मंडल की मीटिंग और सम्मेलनों की योजना बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जी ट्वेंटी ने शुरुआत में मुख्य रूप से व्यापक आर्थिक नीति पर ध्यान केंद्रित किया, लेकिन अपने दायरे का विस्तार करते हुए चीन के हांगझू में दो हज़ार सोलह के शिखर सम्मेलन में जी ट्वेंटी ने नए आयाम तब दिखाए जब अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने औपचारिक रूप से जलवायु पर पेरिस समझौते में अपने देशों के शामिल होने की घोषणा की। आर्थिक और वित्तीय मुद्दे तो प्रत्येक शिखर सम्मेलन के एजेंडे का केंद्र बिंदु रहते हैं, लेकिन काम के भविष्य, जलवायु परिवर्तन और वैश्विक स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर भी बार-बार ध्यान केंद्रित किया जाता है, जिसका सबसे बड़ा उदाहरण कोविड नाइनटीन महामारी के दौरान देखने को मिला। इस बार जी ट्वेंटी सम्मेलन भारत की अध्यक्षता में हो रहा है, जिसकी थीम वसुधैव कुटुंबकम यानी एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य है। इस बार भारत में आयोजित जी ट्वेंटी का उद्देश्य समावेशी वैश्विक मूल्य श्रृंखला, ऊर्जा एवं जलवायु परिवर्तन, डिजिटल परिवर्तन, वित्तीय समावेशन तथा आगामी रोजगार जैसे क्षेत्रों में वैश्विक भागीदारों के साथ सहयोग करना है। इस बार की जी ट्वेंटी मीटिंग में भारत ने मिस्र, Mauritius, Netherland, Bangladesh, Nigeria, Oman, Singapore, Spain एवं संयुक्त अरब इमारात यू ए ई को भी न्योता दिया है, जिसके बाद ये देश भी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे।
G twenty शिखर सम्मेलन का आयोजन दिल्ली स्थित I T P O convention centre के प्रगति मैदान के भारत मंडपम में आयोजित होगा। यहां नौ से दस सितंबर को G twenty summit होगा, जिसके लिए दिल्ली पुलिस ने आयोजन के दौरान आम लोगों को परेशानी ना हो इसके लिए ट्रैफिक एडवाइजरी जारी की है। वहीं दिल्ली सरकार ने आठ से दस सितंबर तक दिल्ली में सार्वजनिक अवकाश की भी घोषणा की है। साथ ही पुलिस ने बताया है कि जरूरी वस्तुओं की दुकानें खुली रहेंगी। भारत में हो रही इस मीटिंग से ये तो साफ हो गया है कि भारत विश्व पटल पर अपने आप को मजबूती के साथ स्थापित कर चुका है और विश्व अर्थव्यवस्था का एक अहम हिस्सा भी बन गया है। अब देखना ये होगा कि इस मीटिंग में किन-किन वैश्विक मुद्दों पर क्या अहम फैसले आते हैं। आपको बता दें, दो हज़ार बाईस की G twenty की अध्यक्षता इंडोनेशिया के पास से दो हज़ार तेईस में भारत के पास आई और दो हज़ार चौबीस का जिम्मा ब्राजील के हिस्से आने वाला है।
अभी के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। बने रहिए Prime Tv के साथ। नमस्कार।